सोशल मीडिया पर काफी साथा लोग ये दावा कर रहे हैं कि 28 देसेंबर को जब प्रधान मंत्री नरेंतर मोदी ने ट्राइबलेस ट्रेन का इनागरेशन करा था तब उन्होंने स्पीच में ये बात कही कि भारत में पहली मेट्रो ट्रेन अटर विहारी वाजमेजी के एफ़ प्रधान मंत्री मोदी ने वाजपई को भारत में मेट्रो नहीं सिर्फ और सिर्फ दिल्ली में मेट्रो लाने का श्रुए नमस्कार मैं हूँ दो लॉजिकल इनिन की फाक्ट चकीन से यूशा और आज हम बात करेंगे प्रधान मंत्री नरेंतर मोदी के उस स्पीच की जिसे शेयर करके लोग दावा कर रहे हैं कि मोदी ने भारत में पहले मेट्रो ट्रेंट का श्रे अटर ब्यारी वाजपई जी को दिया था हमने मोदी जी त्वारा दिये गई स्पीच को ध्यान से सुना और उस पाया कि उन्होंने कहा दिल्ली में काफी दिनों तक मेट्रो पर डि किन पहली मेट्रो चली अटल जी के प्रयास हों से की प्रदानमंत्री मोदी ने देश में पहले मेट्रो बनने का श्रे वाजपई जी को दिया था हाला कि बाद में उन्होंने भी correction कर आ और फिर से ट्वीट करा कि देश में नहीं दिल्ली में पहली मेट्रो गाश्रे मोदी जाज में हमने ये पाया कि दिल्ली मेट्रो रेल कॉर्परेशन कप गधन 1995 में कंपनीज आक्ट 1956 के अंदरगत हो चुका था लेकिन पहली मेट्रो ट्रेंड का उद्खाटन 24 दिसेंबर 2002 को उस समय के प्रधानमंत्री अटर विहारी वाजपेजी ने करा इसके बात 25 दिसेंबर 2002 में दिल्ली में पहली मेट्रो पब्लिक के लिए अविलिबर हुई जो शहलरा से 30,000 रिपोर्ट के बीच में चलती थी में हो चुकी थी 1972 में इस प्लान को अप्रूबर मिल गया था और 29 दिसेंबर 1972 में तब की प्रधानमंत्री इंद्रा गांधी जी ने इस कंस्ट्रक्शन की नीव रखी थी फिर 24 ओक्टूबर 1984 में देश की पहली मेट्रो ट्रेन का कुलकता शहर में उद्गाटन हुआ था आगर आप सभी को ऐसे कोई भी वीडियो, न्यूज या इमेज मिलती है जिसके बारे में आप शर्ण नहीं है तो आप से हमें हमारे वाट्साप नंबर 6364000343 पर फैक्ट चेक के लिए भीज़ें आप सभी का इस वीडियो को देखने के लिए धन्य बात